दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा WhatsApp backup कैसे लेते हैं, WhatsApp backup क्या होता है और WhatsApp backup को रिस्टोर करके कैसे आप अपने डिलीट हुए चैट को वापस ला सकते हैं। दोस्तों, अगर आपका मोबाइल रीसेट हो जाता है, गुम हो जाता है या फिर ख़राब हो जाता है, तो ऐसे में दोस्तों आप अपने डिलीट हुए चैट को कैसे वापस लाएंगे? वो दोस्तों वापस आप लाएंगे WhatsApp backup की मदद से। WhatsApp backup को रिस्टोर करके आप अपने डिलीट हुए चैट को, फोटो को, वीडियो को, डॉक्यूमेंट हो गए, कॉल हिस्ट्री हो गया, सब कुछ दोस्तों वापस ला सकते हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों आप सीखने वाले हैं WhatsApp backup कैसे लेना है और उसे रिस्टोर करके अपने सारे के सारे जो चैट हैं या फिर जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं, फोटोज़ हैं, उसे कैसे वापस लाना है। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप WhatsApp पर चैट का backup लेंगे और उसे वापस रीस्टोर करेंगे ताकि सारा का सारा जो आपका डिलीट हुआ डाटा है वो वापस आ जाए। ठीक है, तो सबसे पहले हम सीखने वाले हैं WhatsApp पर backup कैसे लेना है, उसके बाद दोस्तों हम सीखेंगे उसे रीस्टोर कैसे करना है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में WhatsApp को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे हमारा पूरा का पूरा जो चैट है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, हमारा सब कुछ यहाँ पर चैट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब दोस्तों इसका हमें backup बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ पर तीन डॉट दिए, इस पर क्लिक करना होगा और सेटिंग के अंदर आ जाना है। सेटिंग के अंदर दोस्तों यहाँ पर चैट दिया हुआ है, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे दिया होता है chat backup, आप देख सकते हैं, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो आपका chat backup है ये नेवर पर सेट होगा, यानी कि आपने अपने WhatsApp में चैट का backup लिया ही नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको ध्यान से देखना है, जो जो सेटिंग मैं यहाँ पर बताऊंगा उसे आपको ध्यान से करना है ताकि दोस्तों आपका जो पूरा का पूरा चैट है या फिर जो भी फोटोज वीडियोज है उसका दोस्तों अच्छे से backup बन सके और वापस भी आप मतलब कि रिस्टोर कर पाएँ। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, गूगल अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना एक ईमेल आईडी सेलेक्ट करना है, जो ईमेल आईडी मीन्स एक्टिव है, जिसे आप यूज़ करते हैं, जिसका पासवर्ड आपको पता है। ठीक है, तो उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है इस प्रकार से। ठीक है, सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर फ्रीक्वेंसी दिया है, ये नेवर पर सेट होगा, तो इसे दोस्तों आपको हटाकर डेली पर सेट कर देना है, क्योंकि दोस्तों हमारा जो भी डेली का मैसेज होगा, जो भी होगा, सब कुछ दोस्तों डेली यहाँ पर backup बने। ठीक है, तो इसे आपको डेली पर सेट करना है। अगर दोस्तों आप वीडियोस का भी backup लेना चाहते हैं तो इसे आपको यहाँ से ऑन कर देना है, जिससे दोस्तों जो वीडियोज़ हैं उसका भी backup बन जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये सभी सेटिंग करना है। सेटिंग करने के बाद backup के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा जो है वेट करना है। आपका दोस्तों यहाँ पर backup होना शुरू हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हमारा टोटल backup जो है चौबीस एम बी का है।
आपका दोस्तों ज़्यादा भी हो सकता है, जितना ज़्यादा होगा उतना जो है समय यहाँ पर लगेगा, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा देख लीजिए पूरा का पूरा जो है backup हो चुका है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं backup हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब ये backup अगर आप देखना चाहते हैं तो आपके मोबाइल में दोस्तों गूगल ड्राइव होगा, ठीक है। तो गूगल ड्राइव को आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है, मैं आपको दिखा देता हूँ। और यहाँ पर दोस्तों आपको अपना वही ईमेल आईडी सेलेक्ट करना है जिसमें आपने backup लिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर तीन डॉट के यानी कि तीन लाइन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर backup के अंदर आ जाना है, ठीक है। Backup के अंदर आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आज का हमारा जो WhatsApp chat का पूरा का पूरा backup है वो यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। तो इसी तरह से दोस्तों आपका यहाँ पर backup बनेगा। आपको इसे डिलीट नहीं करना है क्योंकि आपका सारा का सारा जो डाटा है वो इसी के अंदर है। यहीं से दोस्तों आप अपना जो डाटा है उसे रीस्टोर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देख लिया backup कहाँ पर है हमारा। अब आपको यहाँ से पूरा का पूरा बैक आ जाना है, ठीक है। अब दोस्तों मान लीजिए आपका जो फ़ोन है ये रीसेट हो जाता है या फिर ख़राब हो जाता है या फिर मान लीजिए चोरी हो जाता है, गुम हो जाता है और आप नए फ़ोन में अपना WhatsApp जो है डाउनलोड करते हैं तो कैसे आप अपना पूरा का पूरा जो WhatsApp का डाटा है उसे वापस लाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों हम सबसे पहले क्या करते हैं, प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर दोस्तों हमें सर्च कर लेना है WhatsApp, ठीक है। तो यहाँ पर हमने WhatsApp सर्च कर लिया, ये रहा हमारा WhatsApp। अभी दोस्तों मैं आपको इसे ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारा पूरा कुछ मीन्स सब कुछ डाटा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। कोई भी चैट ओपन करेंगे तो यहाँ पर पूरा का पूरा डाटा वगैरह सब कुछ है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अब हम क्या करेंगे, इसे यहाँ से अनइंस्टॉल कर देंगे आपके सामने, ठीक है। तो यहाँ पर हम अनइंस्टॉल के ऊपर क्लिक करके इसे यहाँ से डिलीट कर रहे हैं आपके सामने, ठीक है। अब दोस्तों अब हमारा ये पूरा का पूरा फ़ोन जो है एकदम नया हो चुका है क्योंकि हमने अपना WhatsApp delete कर दिया है। अब मान लीजिए दोस्तों हमने नए फ़ोन के अंदर अपना ये जो है WhatsApp install कर लिया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब इसे इंस्टॉल होने देना है, ये थोड़ा सा जो है इसमें समय लगेगा, एक से डेढ़ मिनट लग सकता है या फिर जल्दी हो जाएगा, जैसा नेट का स्पीड रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये इंस्टॉल हो रहा है तो इसे इंस्टॉल हो जाने देते हैं, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो WhatsApp है ये इंस्टॉल हो चुका है। अब हमें इसे जो है ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे तो एकदम नए सिरे से ये ओपन होगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। इस एरो के ऊपर आपको क्लिक करना है, एग्री एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना वही मोबाइल नंबर देना है जिससे आपका पहले वाला WhatsApp था, ठीक है। वही मोबाइल नंबर देके नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर वेरीफाइड लिखा हुआ आ गया है। बहुत से मोबाइल में क्या होता है, ओटीपी जाता है, ठीक है, ओटीपी वेरीफाई करना होता है। तो हमारे मोबाइल में ये डायरेक्टली वेरीफाई हो चुका है क्योंकि इसी डिवाइस में ये पहले लॉगिन था, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ करना है, ठीक है। ध्यान से देखना पूरा प्रोसेस। यहीं पर दोस्तों मेन स्टार्ट हो रहा है, वो है दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए रीस्टोर backup का, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है।
अब दोस्तों यहाँ पर आपका ईमेल आईडी आ जाएगा और आपका पूरा जो backup है वो साइज़ यहाँ पर देखने को मिलेगा। याद रखना दोस्तों, जो ईमेल आईडी पर आपने backup लिया था उसी ईमेल आईडी को आपको अपने इस वाले नए फ़ोन के अंदर लॉगिन करना पड़ेगा पहले ही, ठीक है। ये सारा प्रोसेस करने से पहले आपको अपना ईमेल आईडी लॉगिन कर लेना है, उसके बाद प्ले स्टोर से WhatsApp वगैरह डाउनलोड करना है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ आपको यहाँ पर करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर साइज़ देख लीजिए चौबीस एमबी है। अब यहाँ पर दोस्तों गलती से भी आपको स्किप वाले बटन पर क्लिक नहीं करना है, नहीं तो भाई आपका पूरा जो चैट है वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, रीस्टोर के ऊपर जो है क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका ये जो है प्रिपेयरिंग होना शुरू हो जाएगा, यानी कि जो आपका चैट है वो पूरा का पूरा यहाँ पर रीस्टोर होना शुरू हो जाएगा। अब अगर ज़्यादा चैट रहेगा तो ज़्यादा समय लगेगा, अगर थोड़ा रहेगा तो तुरंत हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पर आपका नाम एंड डीपी वगैरह जो है उसे आप सेट करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे और यहाँ पर दोस्तों इसे आप स्किप कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है और फाइनली दोस्तों आप यहाँ पर देख लीजिए हमारा जो पूरा का पूरा चैट है वो वापस आ चुका है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं ओपन करके भी दिखा देता हूँ, फोटो भी आप देख सकते हैं, ठीक है। और जो जो लिखा हुआ था वो सब पूरा चैट आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर आप ये वाला वीडियो भी देख लीजिए, पूरा वीडियो भी आ चुका है जो डिलीट हुआ था एंड चैट वगैरह आप देख ही सकते हैं, समझ गए। तो इस तरह से दोस्तों आप अपना WhatsApp पर जो पूरा का पूरा चैट है उसका दोस्तों backup बना सकते हैं एंड उसे रीस्टोर करके वापस से अपना डिलीट हुआ सारा चैट जो है वापस ला सकते हैं। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।